रात के अंधेरे में घर में अकेली रह रही एक महिला नैना को एक अशुब फोन कॉल आता है कॉल पर दूसरी ओर से डरावनी गुस्से से भरी एक आवाज आती है तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था भयभीत और अकेली नैना खुद को समझाने की कोशिश करती है कि यह सिर्फ एक प्रेंक कॉल थी लेकिन जैसे ही वह फोन रखती है फोन बार-बार बचता है और वही आवाज आती है तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था हर बार आवाज अधिक डरावनी हो जाती है नैना एक चाकू पकड़ती है और सावधानी से अपने मंद रोश्टी वाले धर में भूटती है हर ताले और खिड़की की जाच करती है मिनट बेहत धीमी गती से बीत रहे हैं और फोन की प्रत्य गंटी के साथ उसका दिल तेजी से धड़कने लगता है अचानक दर्वाजे पर जोरदार धमाका हुआ नैना ठिठक गई उसकी सांसें गले में अटक गई धमाकों की आवाज तेज और अधिक तीवर हो जाती है मौत की घंटी की तरह खाली घर में कूंचती है अपना सारा साहस जुटाते हुए नैना दर्वाजे के पास पहुचती है हैंडल तक पहुचते समय उसका हाथ कांप रहा था एक गहरी सांस के साथ वह दर्वाजा खोलती है जो भी भयावहता उसका इंतजार कर रही है नैना उसका सामना करने के लिए तैयार है लेकिन वह दर्वाजा खोलती है तो वहाँ कुछ भी नहीं होता राहत महसूस करते हुए नैना दर्वाजा बंद करना शुरू कर देती है तभी उसे अपने पीछे एक धीमी सी फुस-फुसाहट सुनाई देती है तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था वह पीछे गूंती है और देखती है कि डरावना आदमी एक चाकू लिए कुछ ही दूरी पर खड़ा है उसके चेहरे पर डरावनी सी मुस्कान है इससे पहले कि नैना कुछ प्रतिक्रिया कर पाती वह आगे बढ़ता है और चाकू उसकी चाती में घोप देता है जैसे ही नैना जमीन पर गिरती है डरावना आदमी उसके करीब जुक जाता है उसके कान में एक खतरनाक फुस-फुसाहट करते हुए बोलता है तो में एहने ही आना जहीता